बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. आज संडे था और गर्मी इतनी ज़्यादा थी फ्रेंड्स के कुछ बनाने का दिल ही नहीं कर रहा था। तो मैंने सोचा मैं क्या ऐसा बनाऊं जो झटपट से बन जाए, घंटों का काम मिनटों में निपट जाए। तो फिर मैंने बहुत सोचने के बाद मैंने डिसाइड किया फ्रीज़ में paneer पड़ा है तो लाओ paneer ki sabji बना लेते हैं, वो भी इंस्टेंट वाली और बहुत ही फटाफट से रेडी हो जाएगी। और मैं किचन में आ चुकी थी, गर्मी बहुत ज़्यादा थी तो मैंने क्या किया, कर्टन को ऊपर कर दी और बस ये विंडो वगैरह ओपन कर दी ताकि हवा आए, क्योंकि किचन में जनरली क्या होता है हम फ़ैन वगैरह चला नहीं सकते हैं, गैस बुझ जाने के चांसेस होते हैं। इसीलिए मैंने सोचा आज मैं व्लॉगिंग स्टाइल में ही रेसिपी शूट करूं। आप सबको कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेकर आ सकूं। आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। यहाँ पर ज़बरदस्त सा paneer बनाने के लिए मैंने दो प्याज ले ली थी, वो बड़ी साइज़ की थी, उसे अच्छे से पील कर लेना है। और यहाँ पर दो मैंने गार्लिक ले लिए थे, उसे भी पील कर लिया था, और एक हरी मिर्च ले ली थी। बस इन सारी चीज़ों को हमें मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर लेना है, अच्छे से इसका पेस्ट बना लेना है। ये paneer masala हम इंस्टेंट रेडी करेंगे, बस इसे बहुत ही अच्छा इसका फाइन पेस्ट रेडी कर लेना है। वैसे मैंने paneer की बहुत सी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे शेयर की है, आप चाहो तो उसे देख सकते हो। और मैंने यहाँ पर क्या किया था, फ्राई पैन चेंज कर लिया था। फ्राइंग पैन में भूनने के टाइम पे बहुत ज़्यादा टाइम लेता है फ्राइंग पैन, ऐसा मुझे लगता है, इसीलिए मैंने फ्राइंग पैन चेंज करके कढ़ाई का इस्तेमाल करना ज़्यादा प्रीफर किया। कढ़ाई में क्या होता है, बहुत ही अच्छी तरीके से मसाले भी भुन जाते हैं और बहुत ही कम से कम टाइम में भुनाई हो जाती है। जबकि हम नॉन स्टिक फ्राइंग पैन लेते हैं तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है। और मैंने यहाँ पर चार टेबलस्पून के करीब ऑयल डाल दिया था। यहाँ पर मैं बटर वगैरह का इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ, इसीलिए मैंने अभी ज़्यादा ही ऑयल डाल दिया है। करीबन तीन से चार टेबलस्पून के करीब ऑयल था। ऑयल को बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है। उसके बाद वन टीस्पून मैंने यहाँ पर ज़ीरा, एक इलायची और दो लौंग डाल दी थी। और अभी मैंने जो आपको बताया प्याज का पेस्ट बना कर रखा था, बस वो पेस्ट हमें इसमें ऐड कर देना है। थोड़ा प्याज का पेस्ट जार में बच गया था तो मैंने उसे भी जार को क्लीन करते हुए डाल दिया है। हमें कुछ भी वेस्ट नहीं करना है। स्लो फ्लेम कर कर इसे ढक कर 10 से 15 मिनट के लिए पका लेना है। और यहाँ पर मैंने दो टमाटर ले लिए थे जो मीडियम साइज़ के थे, बस उसे वॉश कर लेना है और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से उसका भी प्योरी बना लेना है। यहाँ पर देखिए प्याज थोड़ी थोड़ी भुन चुकी है। हमें तब तक प्याज को सेकना है जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन कलर नहीं ले लेती। प्याज जितना हम अच्छी तरह से भूनेंगे फ्रेंड्स, इतनी ही अच्छी हमारी सब्ज़ी रेडी होगी।
यहाँ पर मैंने वन टीस्पून के करीब अदरक का पेस्ट डाल दिया है। अदरक के पेस्ट से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसे बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे, ढक देंगे और ये गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए वहाँ तक इसे बहुत ही अच्छी तरीके से भून लेना है। ये देखिए पाँच मिनट तक मैंने स्लो फ्लेम कर कर भून लिया था और ये बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। ये कढ़ाई में बस यही फ़र्क होता है नॉन स्टिक और कढ़ाई में। कढ़ाई में बहुत ही अच्छी तरीके से मसाले वगैरह भून जाते हैं, जबकि नॉन स्टिक फ्राई पैन होता है वो ज़्यादा टाइम लेता है। तो आप देख सकते हो प्याज की क्वांटिटी कितनी हो चुकी है और तेल वगैरह मैंने कितना ज़्यादा डाला था, आप देख सकते हो सब कुछ दिखाई नहीं देता अभी तेल। और यहाँ पर बस टमाटर की प्यूरी जो बनाकर हमने रखी थी वो मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है। इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक तेल रिलीज़ नहीं हो जाता। हम जितना अच्छा भुनेंगे इतना ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। ये देखिए मैंने यहाँ पर पाँच मिनट के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से भून लिया था। आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा तेल वगैरह रिलीज़ हो चुका है। और इस पॉइंट पर हम क्या करेंगे, मसाले इसमें ऐड कर देंगे। बस यही सही टाइम होता है मसाले ऐड करने का। यहाँ पे हम धनिए का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हल्दी, नमक, मिर्ची और यहाँ पर ज़ीरा पाउडर और एक और मसाले का इस्तेमाल किया है मैंने, किचन किंग मसाला। ये किसी भी सब्ज़ी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर लेके आता है। आप चाहे तो इसे टोटली स्किप भी कर सकते हो और इसकी जगह पर आप गरम मसाला पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। मैंने यहाँ पर मसाले की क्वांटिटी कितनी ली है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी या तो फिर यहाँ पर ही मैं लगा दूँगी, आप चेक कर सकते हो। इसे ढक देना है और जब तक तेल रिलीज़ नहीं हो जाता तब तक हमें थोड़ी देर के लिए पका लेना है। और यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स क्या किया था, काजू की पेस्ट बना ली थी। काजू को हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पर आठ से दस काजू लिए थे, इसको गर्म पानी में भिगो दिया था और बहुत ही अच्छा इसका फाइन पेस्ट बना लिया है। तो काजू का जब पेस्ट हम बनाते हैं इंस्टेंटली फ्रेंड्स तो बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। और काजू का पेस्ट डालने से इतना क्रीमी टेक्सचर आ जाता है और इतना बढ़िया लगता है। रेस्टोरेंट स्टाइल हमारी paneer butter masala बन के रेडी होगी। हमने बटर का इस्तेमाल इसमें नहीं किया और ना ही हम क्रीम का इस्तेमाल करेंगे। हमने ये बहुत ही हेल्दी वे में बनाया है फ्रेंड्स। रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। ये बहुत ही इंस्टेंटली बन जाता है, आप यकीन नहीं करोगे। ये मैंने पंद्रह मिनट में फटाफट से रेडी कर लिया था। जनरली हम paneer masala, टमाटर, प्याज, काजू, लहसुन ये सबको बॉईल कर देते हैं और इसको गरम-गरम पीसते हैं, मतलब उसको ठंडा होने का वेट करते हैं, उसके बाद हम मिक्सी जार में डाल देते हैं। तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम कहीं में लगता है, उसको ठंडा होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। वो ठंडा हो जाए उसके बाद हमें पीसना होता है। अगर भूल से हमने गरम-गरम में पीस लिया तो पूरा जार ऊपर से हट जाता है और पूरा सब में किचन में मैश हो जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर paneer ले लिए थे। paneer को बस कट कर लेना है छोटे छोटे क्यूब्स में। आप चाहो तो इसे कैसे भी करके कट कर सकते हो। और इसको ना ही सेकने की ज़रूरत है, ना ही गोल्डन ब्राउन करने की ज़रूरत है। हम डायरेक्ट ही ऐसे ही paneer डाल देंगे। और अगर आपको ऐसा लगता है तो आप इसको थोड़े से तेल में गोल्डन ब्राउन इफ़ेक्ट भी दे सकते हो। लेकिन मैंने सिर्फ ऐसे ही डाला है paneer को, ऐसे भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और आप देखना चाहते हो ऑथेंटिक स्टाइल paneer butter masala, तो यहाँ पर आई बटन में मैं लिंक दे दूँगी, आप जाकर चेक कर लीजिएगा। और ये देखिए paneer डाल दिया है, इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और ये देखिए इतनी बढ़िया सी हमारी सब्जी बन के रेडी हो चुकी है, ज़बरदस्त सा paneer masala. और ये दिखने में जितना टेस्टी है ना फ्रेंड्स, खाने में इतना डिलीशियस और इतना सुपर्ब था कि वन टाइम में ही पूरी डिश मेरी कंप्लीट हो चुकी थी और इतना बढ़िया लग रहा था। इसके साथ मैंने पराठे सर्व किए थे, वो भी मैं आपको बताऊंगी अभी। और फाइनली हमें क्या करना है, कसूरी मेथी ऐड कर लेनी है। और आप देख सकते हो ज़बरदस्ती हमारी paneer masala रेडी हो चुकी है। लेकिन ये बहुत ही अभी गाढ़ी है, अभी जस्ट हमने paneer ना खाए तो paneer सॉफ्ट नहीं हुए हैं। तो हमें क्या करना है, ग्रेवी हमें जितनी चाहिए ना फ्रेंड्स, इतना हमें पानी ऐड कर देना है। तो मैं यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा ग्रेवी करूँगी और बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मोटी सी ग्रेवी नहीं पसंद, थोड़ी हल्की सी पतली होती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन हमें पानी डालकर इसे पकाना है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि पानी डाल दिया और हमारी सब्ज़ी रेडी हो चुकी है, बिल्कुल नहीं। ढक देना है इसे और इसे स्लो फ्लेम कर कर पाँच से दस मिनट के लिए पका लेना है। ये देखिए पाँच दस मिनट के लिए मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था और अगेन हम किचन में आ चुके हैं। और ये देखिए तेल वगैरह छूट चुका है। जब तेल वगैरह रिलीज़ हो जाए इसका मतलब ये कि हमारी सब्ज़ी ज़बरदस्त सी बन के रेडी हो चुकी है। ये देखिए आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त इसका मसाला रेडी हुआ है और इसकी ग्रेवी भी बहुत ही बढ़िया बनी है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा पतली भी ग्रेवी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी ग्रेवी नहीं है, मीडियम ग्रेवी है, पराठों के साथ परफेक्ट है। तो आइए मैं फटाफट से पराठे भी आपको बना के दिखा देती हूँ। यहाँ पर मैंने एक पराठा ले लिया था और तवे को बहुत ही अच्छा गर्म कर लिया है। हमें सबसे पहले क्या करना है, पराठे को उलट पुलट कर कर बहुत ही अच्छे तरीके से सेक लेना है। गोल्डन ब्राउन कलर आए वहाँ तक हमें सेक लेना है। उसके बाद ही हमें घी का इस्तेमाल करना है। पहले घी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, वरना क्या होता है घी ज़्यादा यूज़ होता है और प्लस गोल्डन ब्राउन इफ़ेक्ट नहीं आता और जो पराठे होते हैं वो क्रिस्पी नहीं बनते और टाइम भी ज़्यादा लग जाता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले पराठे को उलट पुलट कर कर गोल्डन ब्राउन कलर आए वहाँ तक सेकना है। उसके बाद हमें घी डालकर अच्छी तरह से पका लेना है। तब जाके ये पराठे इतने क्रिस्पी, क्रंची और बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं। तो ये देखिए पराठा भी मैंने बना लिया था यहाँ पर।
एक पराठा भी आपको बनाकर दिखा दिया मैंने। और ये देखिए ज़बरदस्ती हमारे paneer masala बन के रेडी हो चुका है। घर पर ही रेस्टोरेंट का स्वाद आने वाला है। इतना बढ़िया और इतना मस्त बना था फ्रेंड्स कि एक बार आप बनाओगे तो बार बार इसी रेसिपी को फॉलो करोगे। और नॉन स्टिक में मत बनाना फ्रेंड्स, ये एल्यूमिनियम की जो कढ़ाई आती है उसी में बनाना, उसमें बहुत ही अच्छा भुनाई हो जाती है और उसका टेस्ट मतलब माइंड ब्लोइंग होता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा paneer masala रेडी है, पराठे भी रेडी हैं और यहाँ पर मैंने मैंगो जूस बनाया था वो भी रेडी है। आइए तो अब हम ये डिश कैसी बनी है उसका रिव्यू ले लेते हैं। मेरी बेटी बताएगी ये डिश कैसी बनी है। बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू दइए हो बेटा।
नीचे नहीं देख नीचे नहीं देख सकते, ऊपर ही देख।
अब इसको हम खाएंगे।
थोड़ा बहुत।
वाओ गाइस, तो paneer is paneering guys, the paneer is paneering. Wow, मस्त एकदम अमेजिंग, ऑसम।
ऑसम।